नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, भारतीय डाक विभाग ने पोस्टमैन और mailguard के लिए बम्पर भर्ती का ऐलान कर दिया है। जी हां दोस्तों, आपके लिए नौकरी पाने का सुनहरा मौका है। भारतीय डाक विभाग के तरफ से यह बहुत ही बड़ी भर्ती का ऐलान कर दिया गया है। यह भर्ती भारत के सभी लगभग अलग-अलग राज्यों में की जाएगी। भारतीय डाक विभाग में पोस्टमैन की उनसठ हज़ार निन्यानवे भर्तियाँ की जाएगी और mailguard के लिए 1445 पोस्ट की घोषणा कर दी गई है, जो कि कुल मिलाकर साठ हज़ार पाँच सौ चौवालीस सीटों पर बहाली की जाएगी। दोस्तों, हम आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इस फॉर्म को भरने के लिए आपकी योग्यता केवल 10वीं या 12वीं पास है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इस फॉर्म को भरने के लिए जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी को मात्र सौ रुपये फी के रूप में देना होगा और जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी महिला कैंडिडेट के लिए फी नहीं लगेगा एवं SC, ST, PH male या फीमेल कैंडिडेट के लिए भी कोई शुल्क नहीं लगेगा। आप exam fee payment online mode से कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस फॉर्म को भरने के लिए फ़ी भी कोई ज़्यादा नहीं है, तो आप इस फॉर्म को ज़रूर भरें। यह फॉर्म आप 6 दिसंबर 2022 से ऑनलाइन भर सकते हैं। लास्ट डेट की अभी घोषणा नहीं हुई है और एग्ज़ाम डेट की भी अभी घोषणा नहीं हुई है। दोस्तों, जैसे ही घोषणा की जाएगी हम आपको ज़रूर बताएंगे। हम अब बात करते हैं इस जॉब में कितनी सैलरी आपको मिलेगी। तो दोस्तों, इस जॉब में आपको पोस्टमैन के लिए इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ तक प्रति माह वेतन मिलेगी और mailguard के लिए भी इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ तक सैलरी मिलेगी। तो साथियों, इस जॉब में वेतन अच्छा खासा है, तो हम चाहेंगे कि आप लोग इस जॉब के लिए फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि इससे अच्छा नौकरी आपको बार-बार नहीं मिलेगी। देश के युवाओं के लिए यह बहुत ही बड़ी भर्ती है। जो युवा बेरोजगार हैं उनके लिए सपने साकार करने का अच्छा मौका है। दोस्तों, इस फॉर्म को भरने के लिए आपकी मिनिमम एज 18 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम एज 27 वर्ष रहनी चाहिए। एज में छूट मिल सकती है। एससी एसटी को 5 वर्षों का और ओबीसी को 3 वर्षों की छूट मिलेगी। तो दोस्तों, यह भर्ती प्रक्रिया ssc के द्वारा शुरू की जा सकती है। दोस्तों, यह भर्ती आंध्र प्रदेश, असम, बिहार, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, झारखंड, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल में की जाएगी। दोस्तों, फॉर्म भरने से पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशन को एक बार अवश्य ही पढ़ लें, उसके बाद से ही आप फॉर्म को अप्लाई करें। यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए आप बने रहें हमारे चैनल से। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।